Hello friends, welcome to my YouTube channel AV Academy. दोस्तों मैं हूं श्वेता और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल AV ACADEMY के साथ। दोस्तों आज का हमारा सेशन स्टार्ट होगा हिंदी का। हिंदी के अंतर्गत हम लोग इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो कि CTET के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं अपने क्लास को। हमारा पहला क्वेश्चन है भाषा सीखने का उद्देश्य। हाँ, तो हमारा पहला क्वेश्चन भाषा सीखने का उद्देश्य, ऑप्शन नंबर ए है आदेश निर्देश दे पाना और सुन पाना। ऑप्शन नंबर बी है दूसरों की बातें को समझ पाना। ऑप्शन नंबर सी है अपने मन की बात कह पाना। ऑप्शन नंबर डी है प्रत्येक स्थिति में भाषा का प्रयोग कर पाना। तो सही जवाब बताइए कि भाषा सीखने का उद्देश्य क्या होना चाहिए। तो इसका सही जवाब है प्रत्येक स्थिति में भाषा का प्रयोग कर पाना ही भाषा सीखने का उद्देश्य होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों की भाषा बच्चों के भाषाई विकास में समाज की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, यह विचार किसका है? ऑप्शन नंबर ए है स्किनर, ऑप्शन नंबर बी है चॉम्स्की, ऑप्शन नंबर सी है वाइगोत्स्की, ऑप्शन नंबर डी है पियाजे। तो बच्चों के भाषाई विकास में समाज की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, ये विचार कौन दिए थे इन चारों में से? जवाब बताइए, इसका सही जवाब क्या होगा? हाँ, तो इसका सही जवाब वाइगोत्स्की है। सामाजिक, जहाँ भी समाज की बात कर रहा हो तो उसका अधिकतर आंसर 99% आंसर हमारा वाइगोत्स्की ही सही होता है और इसमें हमारा आंसर वाइगोत्स्की ही होगा। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है। सामाजिक विकास की बात किया जा रहा है, बच्चों की भाषाई विकास के लिए समाज की महत्वपूर्ण भूमिका की बात की जा रही है। तो स्किनर जो है जो सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत दिए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है विद्यार्थियों का भाषाई विकास समग्रता से हो स, हो सके इसके लिए सबसे उपयुक्त अनुशास अनुशंसा होगी। ऑप्शन नंबर ए है भाषा प्रयोग पर विविध अवसरों की। ऑप्शन नंबर बी है सतत एवं व्यापक आकलन की। ऑप्शन नंबर सी है सर्वोत्कृष्ट पाठ्य पुस्तक की। ऑप्शन नंबर डी है शब्दकोश एवं विश्वकोश के प्रयोग की। तो बताइए सही जवाब क्या होगा इसका? हाँ, तो सही जवाब होगा सतत एवं व्यापक आकलन की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है लिखित भाषा का प्रयोग। ऑप्शन नंबर ए है कार्यकाली कार्यों के लिए किया जाता है।
सॉरी कार्यालय, यानी कि कार्यालय के कार्यों के लिए किया है, के लिए ही किया जाता है, ही शब्द का प्रयोग किया है यहाँ पे देखिए। ऑप्शन नंबर बी है अपनी अभिव्यक्ति के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी केवल साहित्य सृजन के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी केवल प्रतिवेदन लेखन के लिए किया जाता है। तो सही जवाब बताइए कि क्या होगा इसका सही जवाब। देखिए तो हम देखिए क्वेश्चन से आंसर को कैसे सही आंसर को हम छांट सकते हैं, इस चीज़ को देखते हैं। इस क्वेश्चन में लिखित भाषा का प्रयोग पूछ रहा है, ठीक है। इसमें देखिए फर्स्ट ऑप्शन में क्या कह रहा है, कार्यालय भाषाई के लिए ही किया जाता है। तो क्या लिखित भाषा का प्रयोग केवल कार्य कार्यालयी भाषा के लिए ही किया जाएगा? नहीं, तो ये ऑप्शन हमारा गलत हो गया, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखिए केवल साहित्य सृजन के लिए, तो क्या लिखित भाषा का प्रयोग केवल साहित्य सृजन के लिए होता है? ये भी लिमिटेशन पैदा कर रहा है, तो ये भी आंसर, ये भी ऑप्शन नहीं होगा हमारा। फिर नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा केवल प्रतिवेदन लेखन के लिए किया जाता है। तो क्या लिखित भाषा का प्रयोग केवल प्रतिवेदन लेखन के लिए होगा? फिर केवल लगा के लिमिटेशन पैदा कर दिया, तो ये भी जवाब हमारा गलत होगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है, जो हमारा सही होगा, अपनी अभिव्यक्ति के लिए किया जाता है, यानी कि लिखित भाषा का जो प्रयोग है लोग अपनी अभिव्यक्ति, अपने विचारों को प्रकट करने के लिए करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भाषा की कक्षा में भाषाई खेलों का आयोजन मुख्यतः, क्वेश्चन कह रहा है कि भाषा की कक्षा में भाषाई खेलों का आयोजन मुख्यतः, एक मिनट इसको सेट कर रहे हैं, हाँ तो हमारा पहला ऑप्शन है आकलन का काम करता है, ऑप्शन नंबर बी है रोचकता और जोश लाता है, ऑप्शन नंबर सी है अध्यापक के काम को सरल बनाता है, ऑप्शन नंबर डी है भाषा सीखने की प्रक्रिया में स्वाभाविक है, स्वाभाविकता लाता है। तो बताइए सही जवाब क्या होगा? क्वेश्चन है हमारा भाषा की कक्षा में भाषाई खेलों का आयोजन मुख्यतः, तो भाषाई खेलों का आयोजन क्यों किया जाता है? तो सही जवाब बताइए, चारों ऑप्शन में से हमारा कौन सा सही जवाब होगा? हाँ तो हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी हमारा सही है, इसका रोचकता और जोश लाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कविता कहानियों पर चर्चा करने एवं प्रश्न पूछने का उद्देश्य। अब कविता कहानियों पर चर्चा करने एवं प्रश्न पूछने का उद्देश्य क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए कल्पनाशीलता का प्रयोग करना मात्र, ऑप्शन नंबर बी भाषा सीखने का आकलन करना मात्र, ऑप्शन नंबर सी साहित्य के प्रति बच्चों के रुचि जागृत जागृत करना है और ऑप्शन नंबर डी है भाषा की विभिन्न छटाओं का अनुभव करना है। बताइए सही जवाब क्या होगा हमारा। हाँ तो देखिए इसमें भी देखिए क्या कह रहा है, मात्र से ऑप्शन को फिर से लिमिटेशन पैदा कर रहा है। पहला ऑप्शन नहीं होगा, दूसरा ऑप्शन में भी मात्र करके सीमित कर दिया है तो ये भी नहीं होगा। अब सी और डी बचता है, तो साहित्य के प्रति बच्चों की रुचि जागृत करना या फिर विभिन्न भाषा की विभिन्न छटाओं का अनुभव करना। तो ऑप्शन नंबर डी जो है जो ज़्यादा सही होगा, क्योंकि ऑप्शन नंबर सी से ज़्यादा प्रभावशाली ऑप्शन हमारा ऑप्शन नंबर डी है, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी ही इसका सही जवाब होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा का अस्तित्व एवं विकास डैश के बाहर नहीं हो सकता है, यानी किसके बाहर नहीं हो सकता है। ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन नंबर ए साहित्य, ऑप्शन नंबर बी समाज, ऑप्शन नंबर डी सी विद्यालय, ऑप्शन नंबर डी परिवार। हाँ तो आप भाषा का अस्तित्व एवं विकास जो है जो डैश के बाहर नहीं हो सकता, यानी कि समाज के बाहर नहीं हो सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी समावेशी कक्षा में कौन सा कथन भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के अनुकूल है? ऑप्शन नंबर ए, बच्चे अपने अनुभवों के आधार पर भाषा के नियम नहीं बना पाते हैं। ऑप्शन नंबर बी, भाषा विद्यालय में रहकर अर्जित की जाती है। ऑप्शन नंबर सी, व्याकरण के नियमों का ज्ञान भाषा विकास की गति त्वरित करता है। ऑप्शन नंबर डी, प्रिंट समृद्ध माहौल भाषा सीखने में मदद करता है। तो एक समावेशी कक्षा में कौन सा कथन भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के अनुकूल है? तो ऑप्शन नंबर डी जो है, जो हमारा सही जवाब है, प्रिंट समृद्ध माहौल भाषा सीखने में मदद करता है। प्रिंट समृद्ध जो है, जो एक अपने आप में एक पॉजिटिव वर्ड भी है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। को प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों के भाषा शिक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन नंबर ए, बच्चे समृद्ध भाषिक परिवेश में सहज रूप से स्वतः भाषा में सुधार कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी, बच्चे की भाषाई संकल्पनाओं और विद्यालय के भाषाई परिवेश में विरोधाभासी भाषा सीखने में मदद करता है। ऑप्शन नंबर सी, बच्चे भाषा की जटिल और समृद्ध संरचनाओं का ज्ञान विद्यालय में ही अर्जित करते हैं। ऑप्शन नंबर डी, सतत रूप से की जाने वाली टिप्पणियां एवं अनवरत अभ्यास भाषा सीखने में रुचि उत्पन्न करते हैं। बताइए सही जवाब क्या होगा?
हाँ, तो हमारा सही जवाब ऑप्शन नंबर ए है, बच्चे समृद्ध भाषिक परिवेश में सहज रूप से स्वतः भाषा में सुधार कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर की कक्षा में भिन्न भिन्न प्रांतों के अलग अलग भाषा बोलने वाले बच्चों का नामांकन हुआ। ऐसी स्थिति में भाषा की कक्षा बच्चों के भाषाई विकास के संदर्भ में ऑप्शन नंबर ए विरोध ही प्रस्तुत करती है, ऑप्शन नंबर बी बहुत बड़ी समस्या बन जाती है, ऑप्शन नंबर सी अनमोल संसाधन के रूप में कार्य करती है, ऑप्शन नंबर डी जटिल चुनौतियों के रूप में सामने आती है। तो चलिए एक बार क्वेश्चन को पुनः देखते हैं, फिर इसके आंसर को देखेंगे हम लोग। प्राथमिक स्तर की कक्षा में भिन्न भिन्न प्रांतों के अलग अलग भाषा बोलने वाले बच्चों का नामांकन हुआ। ऐसी स्थिति में भाषा की कक्षा में बच्चों के भाषाई विकास के संदर्भ में, तो बच्चों का जो भाषाई विकास है उसके संदर्भ में कौन सा कथन सही होगा? अवरोध ही प्रस्तुत करती है, तो क्या अवरोध प्रस्तुत करेगा? तो नहीं, ऑप्शन नंबर ए हमारा नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी है बहुत बड़ी समस्या बन जाती है, तो नहीं, ये भी हमारा गलत है। ऑप्शन नंबर सी है अनमोल संसाधन के रूप में कार्य करती है और ऑप्शन नंबर डी है जटिल चुनौतियों के रूप में सामने आती है। तो प्राथमिक स्तर की जो कक्षा की जो भिन्न भिन्न प्रांतों के अलग अलग भाषा बोलने वाले जो बच्चे हैं उनका नामांकन ऐसी स्थिति में भाषा की कक्षा में बच्चों की भाषाई विकास के संदर्भ में, तो ये दोनों ऑप्शन में से बताइए क्या होगा सही जवाब? तो इसका जवाब होगा हमारा, देखिए इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूजन है दोनों आंसर को लेके, तो इस क्वेश्चन को हम नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, पहली कक्षा की भाषा अध्यापिका अपने एक विद्यार्थी के भाषाई विकास के संदर्भ में चिंतित है क्योंकि विद्यार्थी, ऑप्शन नंबर ए विद्यार्थियों के घर पर बात करने में बहुत कम अवसर मिलते हैं। ऑप्शन नंबर एक मिनट, ऑप्शन नंबर बी है हमारा विद्यार्थियों के माता पिता की भाषा की पिता की मातृभाषा अलग अलग है। ऑप्शन नंबर सी विद्यार्थी अपने साहित्यों में बहुत झगड़ता है, सॉरी विद्यार्थी अपने साथियों से बहुत झगड़ता है। ऑप्शन नंबर डी है विद्यार्थी पठन पाठन में रुचि प्रदर्शित नहीं करता है। बताइए सही जवाब क्या होगा?
हाँ, तो इसका सही जवाब होगा विद्यार्थियों के माता-पिता की मातृभाषा अलग-अलग है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। बच्चों के बोलना सीखने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? बड़े परिवार में बच्चों की बोलना सीखने की गति तेजी से होती है। ऑप्शन नंबर बी, निर्धन परिवारों से आए बच्चों की बोलना सीखने की गति धीमी होती है। ऑप्शन नंबर सी, कहने सुनने से के अधिक से अधिक अवसर मिलने पर बच्चे बोलना सरलता से सीखते हैं। ऑप्शन नंबर डी, सभी बच्चे की बच्चों की बोलना सीखने की गति एक समान होती है। तो बताइए सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, कहने सुनने से अधिक कहने सुनने के अधिक से अधिक अवसर मिलने पर बच्चे बोलना सरलता से सीखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यालय कक्षा के समृद्ध भाषाई परिवेश से तात्पर्य है। ऑप्शन नंबर ए, बोलने सुनने पढ़ने लिखने के अधिक से अधिक अवसर। ऑप्शन नंबर बी, एक से अधिक भाषाओं के शब्दकोश की उपलब्धता। ऑप्शन नंबर सी, अध्यापक को एक से अधिक भाषाओं की जानकारी। ऑप्शन नंबर डी, मुख्य धाराओं की भाषा सुनने से अधिक से अधिक अवसर, सुनने के अधिक से अधिक अवसर। तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? सही जवाब सोचिए, फिर इसका सही जवाब बताइए आप लोग कि सही जवाब होगा क्या। हाँ, तो इसका सही जवाब है, इसका सही जवाब है हमारा ऑप्शन नंबर ए है, बोलने सीखने पढ़ने लिखने के अधिक से अधिक अवसर। ऑप्शन नंबर ए जो है, जो हमारा सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अपने विद्यार्थियों के भाषा संबंधित क्रमिक विकास का आकलन करने के लिए आपकी निर्भरता मुख्य रूप से किस पर है? ऑप्शन नंबर ए है, फिर से क्वेश्चन को मैं पढ़ रही हूँ, अपने विद्यार्थियों के भाषा संबंधित क्रमिक विकास का आकलन करने के लिए आपकी निर्भरता मुख्य रूप से किस पर है? ऑप्शन नंबर ए, मौखिक कार्य करवाने पर। ऑप्शन नंबर बी, गृह कार्य की उत्तर पुस्तिकाओं के अवलोकन पर। ऑप्शन नंबर सी, कक्षा कार्य के अवलोकन पर। ऑप्शन नंबर डी, पोर्टफोलियो के अवलोकन पर। तो सही जवाब क्या होगा इसका?
हाँ, तो सही जवाब पोर्टफोलियो के अवलोकन पर होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने विद्यार्थी, आपके विद्यार्थी पाठ में आए नवीन अपरिचित शब्दों के अर्थ जान सके, इसके लिए आप ऑप्शन नंबर ए शब्दकोश देखना सिखाएंगे, ऑप्शन नंबर बी शब्दकोश के अर्थ लिख कर बताएंगी, ऑप्शन नंबर सी पाठ्य के संदर्भ में अर्थ समझने की स्थिति पैदा करेंगी, option number D, option number D जो है हमारा पाठ के अंत में दिए गए शब्द शब्दार्थ देखने के लिए कहेंगे। तो चलिए बताइए कि सही जवाब क्या होगा हमारा, इसका सही जवाब क्या है। एक क्वेश्चन में कंफ्यूजन भी रह गया है हमारा, क्वेश्चन नंबर कौन सा था, हाँ सौ क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड जो है जिसमें एक कंफ्यूजन भी रह गया है। चलिए इसका सही जवाब बताइए कि सही जवाब क्या होगा, आप लोग अभी तक बताए नहीं सही जवाब। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी जो है, जो हमारा इसका सही जवाब है, क्योंकि ऑप्शन नंबर सी जो होगा जो सही है। तो इसका सही जवाब होगा पाठ के संदर्भ में अर्थ समझने की स्थिति पैदा हो करेगी। तो यही हमारा सही जवाब है। चलिए क्वेश्चन जो रह गया था उसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, इसका जो है जो सही जवाब है जटिल चुनौतियों के रूप में सामने आती है। तो चलिए हम ये भी बता दिए। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि हमारा आज का क्लास आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। तो दोस्तों आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करिए, शेयर करें, सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching my video.